Welcome to FFQ Media.
Hi my YouTube family, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। तो आज मैं आपको 2016 की top5 bollywood Movies के बारे में बताऊंगी। So let's start. तो गाइस, वो मूवी जो हमारे पास पांचवें नंबर पे आती है वो है सुल्तान, जिसके मेन हीरो salmankhan हैं और जिसकी मेन हीरोइन anushkasharma है। इस मूवी की आईएमडीबी पर रेटिंग 7 आउट ऑफ 10 है। तो दोस्तों, ये कहानी घूमती है सलमान के गिर्द। वो एक आम सा बंदा होता है और तभी उसकी मुलाकात होती है अनुष्का से। वो अनुष्का को पहली नज़र में ही देख के दिल दे बैठता है, लेकिन बाद में उससे मालूम होता है कि वो एक बहुत ही मशहूर पहलवान बरकत अली की बेटी है और ख़ुद भी एक पहलवान है। तभी वो बरकत अली के पास जाता है और उसे कहता है कि मैंने भी पहलवानी सीखनी है, और वो उससे पहलवानी सिखाना शुरू कर देता है। वहीं पर उसकी रोज़ बरोज़ अनुष्का से मुलाकात हो जाती है और वो अनुष्का से और भी ज़्यादा प्यार करना शुरू कर देता है। लेकिन जब वो अनुष्का को इसके बारे में बताता है तो अनुष्का उस उसको रिजेक्ट कर देती है और कहती है कि मैं सिर्फ एक पहलवान से ही शादी करूंगी। इस पर सलमान को जोश आ जाता है और वो दोबारा बरकत अली के पास जाता है और उसे कहता है कि मुझे स्ट्रेट चैंपियनशिप के लिए तैयार करो। अब क्या वो ये चैंपियनशिप जीत पाएगा और क्या वो इसकी तैयारी कर पाएगा, ये सब कुछ जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी सुल्तान। तो दोस्तों, वो मूवी जो हमारे पास चौथे नंबर पे आती है वो है डियर ज़िंदगी, जिसके मेन हीरो shahrukhan हैं जबकि इसकी मेन हीरोइन आलिया भट्ट हैं। इस मूवी की आईएमडीबी पर रेटिंग 7.4 आउट ऑफ 10 है। इस मूवी की कहानी दरअसल आलिया के गिर्द घूमती है जिनका ब्रेकअप हो जाता है और वो बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट हो जाती हैं और वो इसके बायस डिप्रेशन में चली जाती हैं। उसी डिप्रेशन से निकलने के लिए वो एक साइकोलॉजिस्ट से मिलती हैं जो कि shahrukhan होते हैं। वो उनको ज़िंदगी का एक नया रूप दिखाते हैं और उन्हें बताते हैं कि ये ब्रेकअप से कुछ भी नहीं होता। वो उन्हें इस सदमे से निकालने की पूरी कोशिश करते हैं और उन्हें समझाते हैं कि फैमिली से बढ़ के कुछ भी नहीं होता। आलिया की अपनी फैमिली के साथ वैसे भी कुछ खास बॉन्डिंग नहीं होती, लेकिन उनके समझाने पर वो अपनी फैमिली को टाइम देना शुरू कर देती हैं और महसूस करती हैं कि अंदरूनी खुशी तो इसी में ही है। और वो इन्हें ये भी समझाते हैं कि दुनिया में लोगों की कमी नहीं है, लोग तो आते जाते रहेंगे, लेकिन फैमिली से बढ़ के कुछ भी नहीं। तो दोस्तों, क्या आलिया अब पूरी तरीके से अपने इस ब्रेकअप और डिप्रेशन से निकल पाएंगी? ये सब कुछ जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी डियर ज़िंदगी। तो गाइस, अब बारी आती है उस मूवी की जिसने तीसरा नंबर हासिल किया है और वो मूवी है रुस्तम, जिसके मेन हीरो अक्षय कुमार हैं जबकि इसकी मेन हीरोइन इलियाना डिक्रूज हैं और इसमें ईशा गुप्ता ने भी अपनी शानदार एक्टिंग से लोगों के दिल जीत लिए। दरअसल इस मूवी की कहानी अक्षय के गिर्द घूमती है, जिनके बारे में दिखाया जाता है कि उन्होंने अपने एक दोस्त का कत्ल कर दिया और वो अदालत के कटहरे में खड़े होते हैं। इलियाना यहाँ पर अक्षय की पत्नी होती हैं और वो जानती हैं कि अक्षय ने ये खून नहीं किया। वहीं दूसरी तरफ अक्षय अपना केस खुद लड़ रहे होते हैं और अपने आप को निर्दोष साबित करने की कोशिश कर रहे होते हैं। चूँकि वो खुद एक नेवी ऑफिसर होते हैं, इसी वजह से वो लोगों को समझा रहे होते हैं कि उन्होंने उनका खून अपने सेल्फ डिफेंस में आकर किया। लेकिन क्या ये बात सच है? क्या वाकई उन्होंने सेल्फ डिफेंस में आके उसका खून किया? और अगर नहीं तो इसके पीछे आखिर ऐसी क्या वजह है जिसे अक्षय छुपाने की कोशिश कर रहे हैं? तो दोस्तों, वो वजह जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी रुस्तम।
तो दोस्तों, वो मूवी जो हमारे पास दूसरे नंबर पे आती है वो है पिंक, जिसकी मेन हीरोइन तापसी पन्नू है और उसके साथ साथ अमिताभ बच्चन ने भी इस मूवी में बहुत ही शानदार एक्टिंग की है। दरअसल इस मूवी की कहानी तापसी पन्नू और उनकी दो फ्रेंड्स के गिर्द घूमती है। वो तीनों लड़कियां एक रात कहीं बाहर जाती हैं और तीन लड़कों से मिलती हैं और जब वो वापस आती हैं तो उनमें से एक लड़का ज़ख्मी होता है। अब वहाँ पर क्या हुआ है ये तो किसी को भी नहीं पता सिवाय उनके। बहरहाल वो घर वापस आ जाती हैं और वो तीनों एक किराए के अपार्टमेंट में रह रही होती हैं। एक दिन उसी अपार्टमेंट के मालिक को किसी की कॉल आती है और वो उसे धमकाता है कि अगर उन लड़कियों को यहाँ से ना निकाला तो उसका बहुत ही बुरा अंजाम होगा। मालिक मकान आके उन लोगों से बहुत ही अच्छी तरीके से बात करते हैं और पूछते हैं कि क्या चक्कर है। वो लोग कुछ भी नहीं बताते। अगले दिन जब मालिक मकान कहीं पे जा रहा होता है तो वो उसका एक्सीडेंट होते होते बचता है और उसे वही लड़का मिलता है जो इसने उसे कल रात फ़ोन पे धमकाया होता है। जब मालिक मकान के एक्सीडेंट की बात लड़कियों तक पहुंचती है तो वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती हैं। फिर तापसी कुछ हिम्मत करती है और जाके उनके खिलाफ एक कंप्लेंट फाइल करा देती है। वहीं पर उसकी मुलाकात होती है अमिताभ बच्चन से, जो कि एक लॉयर होते हैं। तो दोस्तों, इस मूवी में आगे क्या हुआ ये जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी पिंक। तो गाइस, वो मूवी जिसने पहला नंबर हासिल किए वो है दंगल, जिसके मेन हीरो amirkhan है और इसकी मेन हीरोइन साक्षी तंवर है। इसके साथ साथ इसमें फातिमा सना शेख ने भी बहुत ही शानदार एक्टिंग करके लोगों के दिल जीत लिए। इस मूवी की कहानी amirkhan के गिर्द घूमती है, जिनकी तीन बेटियां होती हैं और कोई बेटा नहीं होता। amirkhan की चूंकि एक ख्वाहिश थी कि अगर उनका बेटा होता तो वो रेसलर बनता, लेकिन अब उनकी बेटियां हो जाती हैं तो इसी वजह से वो अपनी बेटियों को रेसलर बनाने की तैयारी करना शुरू कर देते हैं। चूँकि वो खुद एक पहलवान होते हैं तो वो उन्हें इससे रिलेटेड हर एक टेक्निक सिखाते हैं। यहाँ पर फातिमा सना शेख ने amirkhan की बड़ी बेटी होने का किरदार अदा किया है। जब आमिर को लगता है कि फातिमा ने रेसलिंग की टेक्निक्स अच्छे तरीके से सीख ली हैं तो वो उन्हें नेशनल लेवल पर रेसलिंग खेलने के लिए भेज देते हैं। आखिरकार वो वहाँ से जीत कर वापस आती हैं। अब वो चाहते हैं कि फातिमा इंटरनेशनल लेवल पर भी खेलें और यही चीज़ करने के लिए वो उन्हें एक इंस्टीट्यूट में दाखिल करवा देते हैं। अब क्या फातिमा इंटरनेशनल लेवल पर ये गेम जीत पाएंगी, ये सब जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी दंगल। सो गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Thank you for watching.